समिधान सभा 26 नौंबर उनिसो पचास को समिधान का मुसोदा तयार करके समिधान की प्रती समिधान सभा को सौंपती है और 26 जनवरी उनिसो पचास को इस देश ने अपना समिधान बागू किया भारत का समिधान कई माईने में बहुत महत्वपून है यहां पर जहां भारत के प्रतीक नागरिक के मौलिक अधिकारों की रक्सा भारत का समिधान अपने प्रतीक नागरिक को प्लब्द कराता है वही भारत के प्रतीक नागरिक के लिए उसके कुछ मौली कर्टब भी भारत के समिधान ने दिये हैं अधिकार और कर्टब के बीच का ये समनवे ही भारत के समिधान को दुनिया के अन्या समिधानों की तुन्ना में कुछ विसिष तस्थान रखता है बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो भारत के समिधान ने दुनिया के सामने अपनी विशिष्टा की छाप छोड़ी है खास तोर पर आधी आवादी को देश के पहले आम चुनाओ से ही मत्तान का अधिकार मिले आधनिक लोक तंत्र की डिंग हांकने वाले ब्रिटेन में याधिकार बहुत बाद में मिला लेकिन भारत में पहले आम चुनाओ में ही याधिकार प्राप्त हो गया था इस देश के अनुसुची चाहती जन जाती की एक बड़े समधाय को समाचिक और आर्थिक दिश से समाज और राष्ट की मुख्यधारा के साथ जोड़ने के साथ-साथ उन्हें उनका अधिकार प्राप्त हो बंचितों को दलितों को यह अधिकार भी भारत के सम्धान में भारत की प्रतेक नागरिक को दिया प्राद यही कारण है कि तमाम सम विसम प्रस्थितियों के बाप जोड़ भारत का सम्धान भारत के प्रतेक नागरिक को नकेवल सम्मान के साथ आगे बढ़ने के लिए सरिव प्रेड़ित करता रहा है बलकि दुनिया का सबसे जीवन्त लोकतंत्र के रूप में अपनी एक अनवरत त्यात्रा को आगे बढ़ा रहा है हम सब को भारतियों होने का गौरव प्रदान करने वाला भारत का इस संबिधान भारत की मूल भावनाओं का प्रतनित भी करता है आज जब एदेश अपना तेहत तर्मा गणतंतर दिवस मना रहा है हम सब को भारत के उपलब्दी पर गौरव के अन्भोती करनी चाहिए आज भारत दुनिया की एक उभरती वे अड़ते बिवस्ता के रूप में दुनिया के सामने एक नई मिसाल प्रस्तुत कर रहा है आज दुनिया के अंदर भारत को कोई नजरंदाज नहीं कर सकता इस सजी की सबसे बड़ी महमारी करोना के दौरान भारत ने ये साबिद भी किया है प्रधान मंतरी बोदी जी के नेत्रित्तों में बेतरीन करोना प्रवंदन जिसमें जीवन और जीविका को बचाने की पूरी करांटी रही हो भारत का ये करोना प्रवंदन दुनिया के रिए आज भी एक नजीर बना हुआ है आज एक बार फिर से हम सब को इस संक्वप के साथ जुड़ना होगा कि हम अपने भारत के समिधान की मूल भावना का सम्मान करते हुए जीवन में जब भी अगर हम अधिकार की बात करते हैं तो उससे पहले अगर अपने कर्टब्यों के बारे में भी प्रतेक नागरिक विचार करते हुए इमानदारी से अपने कर्टब्यों का निर्वहन करने लग जाए तो वहाँ मुझे लगता है कि भारत को दुनिया की अगरणी रास्टों की रूप में खड़ा करने में किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी भारत निस्थी दुनिया की एक महा ताकत बन करके आगे वढ़ेगा मैं आज की सौसर पर उत्तरप्रदेश देश की आबादी की सबसे बड़े राज्य जिस उत्तरप्रदेश ने विगत पांच वर्ष के दोरान एक लंबी यात्रा प्रारंब की है विकास की संब्रिदि की सुसासन की और जीवन की प्रतेएक छिट्र में आगे वढ़ने के लिए देश के अंदर एक नई नजीर प्रुस्तुत करवा है इस उसर पर मैं उत्तरप्रदेश के अंदर जीवन के प्रते एक छेटर में कारे करने वाले उन सभी नागरिकों को जिन्हें कल पदम पुरुषकार से संबनित भारत सरकार ने संबनित किया है उनके नामों की घोचना की है उन सब को हिरदे से बढ़ाई देता हूं मैं देश के उन सभी महापुरसों की प्रतिसम्मान बड़ ड़क्त करता हूं जिन्होंने देश की आजादी के लिए अपना सरवस्व ने छावर किया उन महान 133 संग्राम सेनानियों को जिन्होंने देश की आजादी की लड़ाई को एक लित्रत्र तो दिया था और जिन्होंने देश की आजादी का अन्भाव कभी अपने आँखों के सामने नहीं देखा लेकिन एक जजबा था भारत को हर हाल में स्वाधीन कराने का एक उभरतेवे भारत को दुनिया के एक महासक्ति के रूप में आगे बढ़ रहे है भारत को आगे बढ़ने का उनका सपना आजाद भारत किस मजबूती के साथ आगे बढ़ करके उसे लेके चला है एक आत्माव लोकन करने का इविक आउसर या पर वो हम सब को दे रहा है मैं सवसर पर राष्ट पिता महात्मा गांधी सरदार बंदभाई पटेल नेताजी सुवास अनरबोस भारत माता के ज्यात और रग्यात उन सभी सहीदों को जिनोंने देश की स्वाधिनता के लिए और स्वतंद्र भारत मैं भारत को एक नई दिशा देने में अपना युगदान दिया है उन सब को मैं सौसर पर बिनम्ब सरदान जले अर्पित करते भी कोटी कोटी नमन भी करता हूँ मैं भारत माता के उन सभी बीर सपुतों को जोनोंने भारत की बहाय और आंत्रिक सुरक्सा के लिए अपना बेलदान दिया है उन सभी को भी मैं इस उसर पर बिनम्ब सरदान जले रपित करता हूँ उनके सहाधत को नमन करता हूँ उत्तर प्रदेश आज जीवन के पते एक छेतर में आगे बढ़ रहा है उत्तर प्रदेश के बहतरीन कानून बिवस्ता सुरक्सा का एक बहतर माहूल देश के विविन राज्यों के सामने एक नजीर बनकर के उपरी है इस उसर पर मैं उत्तरप्रदेश को एक सुरक्सित उत्तरप्रदेश और सुरक्सा से संब्रदी की और अग्रसर करने वाले अपने उन सभी जवानों को जिन्होंने उत्तरप्रदेश के अंदर एक महोल देने में अपना युगदान दिया है आज वे हमारे बीच नहीं उन सब को भी मैं बिनम्र सरधन्जले रपित करता हूँ उत्तर प्रदेश को आज एक विक्सित उत्तर प्रदेश के रूप में संपरिद उत्तर प्रदेश के रूप में आगे बढ़ने के जिस जज़वे के साथ आज उत्तर प्रदेश आगे देजम्नदन करता हूं सब्भारत 20 पनिदां की 5000 का निर्वधन करने के लिए अगर हवे लाइशिकूर में इस कारेग को इमांदाली आगे वड़ाने के संकल्पित हो करके कारे कर सकेगा तो भारत को दुनिया के एक महा ताकत की रूप में स्थापित करने में कोई भी ताकत नहीं रोप पाएगी एक बार फिर से तेहत्तरमें गणतंतर दिवस के उसर पर पूरे प्रदेश वास्यों को मेरी हार्दिक बधाई और शुपकामनाए धन्यबाद जय है